Hello student, welcome back to Prabha classes. आज हमारी मैप की ये थर्ड वीडियो है। इससे पहले हम अपनी दोनों वीडियोस में इंडिया का मैप, मैप के अंदर जो स्टेट्स हैं उनकी लोकेशंस हमने ड्रॉ करके हमने डिस्कस किया था कि किस भारत के जो मैप है हमारा उस पर किस साइड में कौन सा स्टेट है, कहाँ कहाँ सिचुएटेड है। उसके बाद फिर हमने डिस्कस किया था उसके जो हमारा इंडिया है उसके नाइबरिंग कंट्रीज कौन-कौन से हैं और जो नाइबरिंग कंट्रीज हैं उनकी जो सीमाएँ हैं वो कितने किलोमीटर तक फैली हुई हैं। आज की जो हमारी वीडियो है, आज पहले हम कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन नोट डाउन कर लेंगे, तो आप वीडियो अगर देखें तो प्लीज़ नोटबुक लेके साथ में बैठें और मैं जो बता रही हूँ इम्पोर्टेंट पॉइंट्स वो आप नोट डाउन कर लें। जो भारत है हमारा वो वर्ल्ड में अगर एरिया के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए, यानी कि क्षेत्रफल के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो सेवेंथ बिगेस्ट कंट्री है। फर्स्ट नंबर पे आपका रूस आता है, सेकंड नंबर पे कनाडा आता है, थर्ड नंबर पे अमेरिका आता है, फोर्थ नंबर पे चाइना आता है, फिफ्थ नंबर पे ब्राजील आता है, सिक्स नंबर पे ऑस्ट्रेलिया आता है एंड सेवेंथ नंबर पे आपका इंडिया आता है। वहीं अगर हम पॉपुलेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो वर्ल्ड सेकंड लार्जेस्ट कंट्री है इंडिया और फर्स्ट पॉपुलेशन के बेस पर चाइना है और सेकंड हमारा इंडिया है। एट that time India में कितने आपके 28 आपके स्टेट हैं और आपके 8 हैं आपकी यूनियन टेरिटरीज यानी कि संघ शासित प्रदेश। अगर हम इसका एरिया ऑफ नंबर देखें तो thirty two lakh eighty six thousand two hundred sixty three वर्ग किलोमीटर है टोटल। लर्न करने के लिए अगर मैं आपको ट्रिक बताऊं, वैसे तो आप वैसे नंबर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी लर्न कर सकते हैं, वो ज़्यादा बेटर रहेगा, लेकिन फिर भी जैसे कि आपको पता है कि मैं एक ट्रिक ज़रूर आपको बताती हूँ। देखिए 32, 3 से पहले क्या आता है 2, 32, 8 से पहले क्या आता है 7, 87, सेम दोनों का प्रोसेस 32, 87, यानी कि यहाँ पे आप 3, 2 और 8 7 ये दोनों सेम प्रोसेस हो गया। उसके बाद अब आता है 26 एंड 3। देखिए टू थ्री ज़ा सिक्स। आगे अगर आप लर्न कर पा रहे हैं तो वो बहुत ही अच्छी बात है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन इज, जो हमारा भारत है वो पूरे वर्ल्ड का, यानी कि जो इंडिया है पूरे वर्ल्ड का, वर्ल्ड में जो पॉपुलेशन है उस पॉपुलेशन का 17.5% पॉपुलेशन इंडिया में निवास करती हैं, यानी कि इंडिया में रहती हैं। तो वर्ल्ड की टोटल पॉपुलेशन की 17.5% जो पॉपुलेशन है वो इंडिया में रहती है। देखिए जो हमारा इंडिया है उसकी अगर हम बात करें पूरब से पश्चिम तक की जो उसकी टोटल दूरी है वो आपकी 2933 यानी कि 2933 किलोमीटर की है। वहीं पर अगर हम उत्तर से दक्षिण की अगर बात करें तो इसकी टोटल जो दूरी है वो है आपकी 3214 यानी कि 3214, 3214। और ये मैंने आपको बताया था कि इस साइड में आपका होता है ईस्ट और ये वाली साइड जो है आपकी ये होती है वेस्ट और ये आपकी नॉर्थ और नीचे आपकी ये है साउथ, यानी कि पूरब, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण। देखिए एटलस में आपको दिख रही होंगी कुछ लाइनें दिखी हुई हैं। देखिए जो अर्थ है उसमें इस तरह से, इस तरह से ये जो लाइन खिंची हुई होती है, ये वाली इस तरह से, ये वाली, ये वाली, हालांकि इक्वल होती है, मैं मुझसे इक्वल नहीं खींच रही हैं, और एक होती है ये वाली, ठीक है, ये आपकी, फिर ये ऐसे, फिर ये ऐसे, फिर ये ऐसे, ठीक है। ये आपने देखा होगा एटलस में इस तरह से होती हैं। मैं ज़्यादा अच्छे से नहीं कर पा रही हूँ, सब टेढ़ी मेढ़ी बन रही हैं, बट फिर भी सिर्फ आपको मैं समझाने के पर्पज से ये लाइंस खींच रही हूँ। देखिए यहीं पर हम अगर बात करें जो लाइन है ये वाली, ये वाली इस तरह से जो भी लाइन खींच रही है हमारी, इसको हम कहते हैं लेटीट्यूड। हिंदी में अगर बात करें तो ये हमारी कहलाती हैं अक्षांश रेखाएं। वहीं पर अब हम ये वाली जो रेखाएं होती हैं इसको हम कहते हैं लॉन्गिट्यूड, यानी कि देशांतर रेखाएं।
ये समझाने का क्या पर्पस है, क्योंकि आपको पता है मैं इंडिया का मैप आपको सिखा रही हूँ, उसके बारे में आपको इंफॉर्मेशन जो भी मैं डिलीवर कर रही हूँ वो इसलिए क्योंकि हमें जो है लाइंस जो हैं मेन वो हमें देखनी है। देखिए मैंने आपको बता दिया कि जो लाइन है आपकी ये वाली, इस तरह से जो लाइनें जा, खींची जाती हैं ये आपकी कहलाती हैं लेटीट्यूड और ये कहलाती हैं आपकी लॉन्गिट्यूड, यानी कि ये वाली देशांतर और ये वाली आपकी अक्षांश रेखा। अब ये वाली रेखा जो बीचों बीच खिंची हुई होती है, यानी कि जो पृथ्वी को दो बराबर भागों में डिवाइड करती है, डिवाइड करने का काम करती है ये वाली, इससे जो आप नॉर्थ वाला ये पूरा एरिया है, ये ये सारा एरिया इस रेखा का, इसके ऊपर का जो एरिया है, ठीक है, ये आपका कहलाता है उत्तरी गोलार्ध, यानी कि नॉर्थर्न हेमिस्फीयर। और इससे जो ये साउथ वाला एरिया है, किससे, इस वाली लाइन से, बीच वाली लाइन से, ये आपका एरिया कहलाता है साउथर्न हेमिस्फीयर, यानी कि दक्षिणी गोलार्ध। अब ये जो रेखा है जो पृथ्वी को बांटने का काम करती है, इस रेखा को हम कहते हैं इक्वेटर, यानी कि भूमध्य रेखा। वहीं पर ये मैंने आपको बता ही दिया, ये इक्वेटर है, हमारी भूमध्य रेखा है। ठीक इसके ऊपर वाले साइड में ये यहाँ पर ऊपर वाली साइड में ये साढ़े तेईस डिग्री, यानी कि जो आपकी भूमध्य रेखा है उससे नॉर्थ की साइड में साढ़े तेईस डिग्री पर ये लाइन खींची हुई होती है, इसको कहते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, यानी कि कर्क रेखा। ठीक उसके साउथ साइड में जो आप ये देख रहे होंगे तेईस पॉइंट फाइव यानी साढ़े तेईस डिग्री पर साउथ साइड में एक ये वाली रेखा खींची हुई है, ये वाली, इसको हम कहते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, यानी कि मकर रेखा। देखिए जो सन यहाँ पे आप सन की इमेज देख रहे होंगे, ये ये यहाँ पे मैंने सन बनाया हुआ है और एक यहाँ पे ये सन बनाया हुआ है, हालांकि एक ही सन होता है। देखिए जब पृथ्वी सूर्य के चक्कर लगाती है तो यहाँ पर जो सूर्य है उसकी कक्षा कहाँ से कहाँ तक है, उसकी कक्षा यानी कि वो अपनी किस कक्षा में घूमेगा, ये आपकी मकर रेखा से और आपकी कर्क रेखा तक ही इसकी क्या है, कक्षा है। अब यहाँ पर, अब ये आप कह रहे होंगे कि सन ऐसे थोड़ी ना आ, मतलब जो मतलब जो पृथ्वी है इस तरह से थोड़ी ना घूमेगी। देखिए जब ये सन है, ये पहले एक ऐसे कक्षा में इस तरह से राउंड मारेगा और फिर क्या बैक साइड चला जाएगा पृथ्वी के, ठीक है। हालाँकि ये लाइन दिखेगी नहीं जब बैक साइड जाएगा, मैं बता रही हूँ, ठीक है। ये चक्कर, उसके बाद फिर ये काटते काटते फिर इस कक्षा में आएगा, फिर यहाँ से लेकर के फिर ये यहाँ को राउंड मार के पीछे से फिर ऐसे आएगा, फिर उसके बाद फिर ऐसे जा करके फिर ऐसे ऐसे फिर ऐसे करके आ, मतलब होगा, सन होगा। तो यहाँ पर सिर्फ ये यहाँ से लेकर के यहाँ तक का ये जो एरिया है यही आपका सन का एरिया होता है। कभी भी जो सन होता है वो इस एरिया में या फिर इस एरिया में नहीं जाता। इसकी जो सूर्य का प्रकाश पड़ता है वो सीधे नहीं पड़ता। अगर कहा जाए तो जो सन है इस वाले एरिया में परपेंडिकुलर नहीं चमकता और इस एरिया में ही परपेंडिकुलर यानी कि लंबवत चमकता है, यानी कि डायरेक्ट सूरज जो है यहाँ पर दिखता है। इसीलिए आपने देखा होगा जो आपका अफ्रीका है, ये आपका अफ्रीका हो गया, ठीक है, आपका साउथ अमेरिका हो गया, सेंट्रल अमेरिका हुआ, ठीक है, और कुछ पार्ट हमारा जो इंडिया का है, ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट और ये आपका ये वाला इतना ऑस्ट्रेलिया का। तो ये जितने भी कंट्री आपकी जो मकर रेखा से कर्क रेखा के बीच में आते हैं, उन देशों में गर्मी बहुत ज्यादा होती है। इसीलिए क्योंकि सूरज वहां पे सीधा दिखाई देता है, डायरेक्ट दिखाई देता है, तो वहां के जो लोग हैं उनका कलर भी आप देखेंगे थोड़ा डार्क ही दिखाई देगा। वहीं पर अगर हम अब इंडिया की अगर बात करें यहाँ पर, तो आपने देखा होगा कि जो इधर ये ये आपका साउथ वाला, ये वाला, ये वाला एरिया है, यानी कि इतना जिधर सन जो है डायरेक्ट मतलब दिखाई देगा इस तरह से, तो ये वाला यहाँ आपने देखा होगा कि <coughs> सॉरी साउथ के लोगों का कलर भी थोड़ा डार्क ही होता है, तो वो सन सूरज की किरणों की वजह से, क्योंकि डायरेक्ट वहां पे दिखाई देती हैं। I hope कि आपको ये चीज समझ में आई होंगी। अब ये जो हमारी कर्क रेखा है, ये आप यहाँ पर देख रहे होंगे, ये जो कर्क रेखा है ये हमारे भारत से भी होकर गुजर रही है। तो अब हम यहाँ पर ये देखेंगे कि भारत के किन किन राज्यों से ये होकर गुजर रही है।
इससे पहले मैं एक चीज़ और बता दूँ आपको। देखिए, जैसे मैंने आपको बताया था कि जो सूर्य की कक्षाएँ हैं वो आपकी मकर रेखा से कर्क रेखा में ही है। तो अब नॉर्मल सी बात है, सूर्य इधर तो नहीं आ सकता, ठीक है। तो अब सूर्य की यहाँ तक गर्मी जो होती है, हीट होती है, वो यहाँ तक आते आते कितनी दूर रह जाएगी? नॉर्मल सी बात है, जहाँ ज़्यादा सन क्लोजली दिखाई दे रहा है वहाँ पे ज़्यादा होगी, और जिससे जैसे जैसे दूर ही हो रही है सन की तो वहाँ पे क्या होगी, सर्दी होगी। तो जितने भी सर्दी मतलब जो ठंडे आपके देश कहे जाएँगे तो वो आपकी मकर रेखा से दक्षिण की तरफ और आपकी कर्क रेखा से ये उत्तरी साइड में दिखाई देंगे। यानी कि जैसे जैसे इधर की साइड में हम जाते रहेंगे तो जो ठंडे देश हैं जिसमें ठंड ज़्यादा पड़ती है, बर्फ पड़ती है, वो इधर के एरिया में दिखाई देंगे, ठीक है। ये देखिए, ये आपकी मकर रेखा यहाँ आपको दिखाई दे रही होगी। जस्ट अ मिनट, थोड़ा इसको डार्क करके दिखाती हूँ आपको। ये ये देखिए, ये गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल और यहाँ पे हमारे त्रिपुरा और ये आपकी मिजोरम। टोटल आठ राज्यों से होकर कर्क रेखा गुजरती है भारत की। अब यहाँ पर आप देख रहे होंगे, देखिए जो मोस्ट ऑफ मिस्टेक्स होती हैं वो कहाँ पर होती हैं। देखिए ये है गुजरात, ये गुजरात से होके गुजरी। अब यहाँ पर ये जो दिखाई दे रहा है राजस्थान और मध्य प्रदेश, राजस्थान से बहुत ही, राजस्थान के कम ही जो एरिया है उससे होकर गुजर रही है। उसके बाद सबसे ज्यादा अगर कहा जाए तो ये मध्य प्रदेश से होकर गुजर रही है। उसके बाद फिर जो आपका छत्तीसगढ़ है, फिर झारखंड है और फिर वेस्ट बंगाल। क्योंकि राजस्थान का बहुत छोटा एरिया है, आपको मैप में भी दिखाई देने में दिक्कत हो रही होगी कि आपको दिख भी रहा होगा कि आपको ऐसा लग रहा होगा कि ये राजस्थान से होके तो गुजर ही नहीं रही है, बट ऐसा नहीं है, ये राजस्थान से भी होकर गुजर रही है, ठीक है। उसके बाद हमारा ये आ गया छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल और सिर्फ जो उत्तरी राज्य हैं हमारे, सॉरी उत्तरी में बोल रही हूँ, जो पूर्वी राज्य हैं हमारे, उसमें से सिर्फ त्रिपुरा और आपका मिजोरम, सिर्फ दो स्टेट ही जो है कर्क रेखा की, मतलब जो कर्क रेखा है इन दोनों स्टेट से ही होकर गुजरती है। तो इसके लिए ट्रिक की कोई ज़रूरत पड़नी नहीं चाहिए अगर आप जो मैप है वो माइंड में आपका सेट है, ठीक है। गुजरात, गुजरात के पास कौन है? राजस्थान, फिर मध्य प्रदेश सीधे गुजर रही है तो मध्य प्रदेश के बाद फिर छत्तीसगढ़, ये थोड़ा सा निकल रही है, फिर आपका झारखंड आता है, फिर वेस्ट बंगाल आता है और फिर आपका त्रिपुरा और ये मिजोरम आता है। टोटल एट स्टेट हमारे हो गए हैं। तो आज के लिए इतना ही। इसके बाद हम जो स्टार्ट करेंगे अब स्टेट वाइज करेंगे, और स्टेट वाइज में मैंने आपको बताया था कि हम जो है जम्मू कश्मीर से स्टार्ट करेंगे। जम्मू कश्मीर में जो भी आपके दर्रे हैं, घाटियां हैं, कहाँ कहाँ पर स्थित हैं, पहाड़, ठीक है, माउंटेन्स वगैरह जो भी हैं, पर्वत श्रृंखलाएं, ये सब डिस्कस करेंगे। और ऐसे ही हम जितने भी स्टेट को डिस्कस करेंगे उन सब में कौन-कौन सी रिवर कनेक्टेड हैं और आपकी कौन-कौन सी जो है झीलें हैं, ठीक है, ये सारी चीज़ें कवर करते जाएंगे हम स्टेट वाइज। तो आज के लिए इतना ही। And at last thanks for watching. अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और लाइक एंड शेयर भी कीजिएगा। Okay, take care, bye bye.